Terraced का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Terraced का अलग-अलग तरीके से अलग-अलग मतलब निकल सकता है, यानी कि अगर हम आम भाषा में बात करें तो कोई सीढ़ीदार चीज़ होती है या टेरेस पे, यानी कि जो ऊपर की तरफ की छत होती है किसी घर की, उसके ऊपर बनाई गई कोई चीज़ होती है तो उसको हम Terraced कहते हैं। इसके अलावा Architecture, एग्रीकल्चर, ज्योग्राफी, इन सब चीज़ों में इसको अलग-अलग तरीके से इस्तेमाल किया जाता है, तो उसके बारे में आपको थोड़ा बता देता हूँ। अगर हम Architecture की बात करें तो Architecture की जो लैंग्वेज होती है उसमें Terraced का मतलब होता है कि अ Terraced हाउस और building refers to a row of houses that share side walls, typically with each house having its own entrance. यानी कि जो अगर हम Terraced की बात Architecture में करें तो ऐसे घरों को Terraced हाउस कहा जा सकता है जो आपस में एक दूसरे के साथ दीवार शेयर करते हैं, यानी कि दीवार से दीवार उनकी लगी होती है, और जो घरों का रास्ता जो है सबका अपना अलग-अलग होता है। यानी कि जैसे आजकल आप सेक्टर जो होते हैं, सेक्टर्स में आप घर देखते हैं तो दीवारें एक दूसरे के साथ लगी रहती हैं और एक लंबी सी लाइन घरों की बनी रहती है। The houses are usually built in a uniform style and aligned in a continuous row, creating a cohesive streetscape. यानी कि ये जो घर हैं वो एक कॉन्टिन्यूस रो में होते हैं और एक कोहेसिव स्ट्रीटस्केप बनाते हैं। इसके अलावा अगर हम लैंडस्केपिंग की बात करें तो लैंडस्केपिंग में इसका मतलब होता है इन लैंडस्केपिंग और gardening terracing refers to creating multiple flat और gently sloping platforms on a hill side और अनइवन टेरेन। यानी कि जब हम किसी भी पहाड़ी पर या किसी ढलान पर या कहीं पर ऐसा जो अनइवन जगह होती है, यानी कि जो प्लेन नहीं होती, तो उस पर जो सीढ़ी नुमा खेत या जो सीढ़ियों की तरह जगहें बनाई जाती हैं उसको आप जो है Terraced कह सकते हैं। इसके अलावा अगर एग्रीकल्चर में बात करें तो भी हम जो सीढ़ी नुमा खेत होते हैं उनको आप Terraced फार्मिंग या Terraced फार्म्स कह सकते हैं। इसके अलावा ज्योग्राफी में भी Terraced का इस्तेमाल किया जाता है। तो ज्योग्राफी में Terraced landforms are geological formations characterized by a series of step like और लेयर्ड सरफेसेस, यानी कि इसमें भी जो सीढ़ी की तरह बने हुए सीढ़ी नुमा जो चीज़ें बनी हुई हों उनको हम Terraced कहते हैं। अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।